अब्चो अब नोग बात कर रहे थे अग्सिलरेटर सिरीज पर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अपना और यह जो कॉनसेप नुमबर फोर है बचो हमारा यह बेज़्ड है इलेक्ट्रो स्टाटिक्स पर और देखिए मैंने concept number two में electrostatics में charge के बारे में बात किती बचो और एक बड़ा शांदार formula आपको बताया था charge की problems को solve करने का बचो अब बिल्कुल उसी conditions को हम आगे बढ़ाते हुए charge के उपर कुछ नई concepts देखते हैं और देखते हैं कि charge की problems को कैसे solve किया जाएगा आई ये student जानते हैं charge के कुछ concepts के बारे में बचो देखिए जरा student हमने last class में आपके सामने एक formula लिखा formula है q is equal to वैसे तो journal formula अपने पास में student होता है ये q is equal to n into e n number of electrons और e है charge of electron लेकिन जब इस formula को थोड़ा सा modify student किया जाता है तो ये formula बन जाता है q is equal to small m upon capital m into n naught into small n into e ये formula बचो हमारा ये तयार हो जाता है देखिए आप याद करिए last condition में इसी formula को हमने किसी भी neutral substance के उपर apply किया था और वहां हम लोगों ने जाना था कि भई किसी भी neutral substance के अंदर कितना positive charge होने वाला है और उसी substance के अंदर कितना negative charge होने वाला है आज इसी formula को student हम किसी ion के उपर apply करने वाले हैं और हम देखने वाले हैं कि किसी भी ionic material के अंदर कितना positive या कितना negative charge होने वाला है example के तौर पे आप ये देखें बचो problem हमारे पास में ये बनती है for example find positive charge find positive charge in 11 gram of sodium plus देखें student हम से ये problem पुछी गई है find positive charge in 11 gram of sodium हमें 11 gram of sodium के अंदर positive charge बताना है कितना होगा और देखें sodium ion है na plus यानी sodium एक यहाँ पर ion की तरह बहेव करेगा इस ion के अंदर सिर्फ positive charge होगा क्योंकि na के उपर plus लिखा हुआ है एक electron की deficiency है एक atom के अंदर हम बताएंगे कि इसके अंदर कितना positive charge रहने वाला है तो बचो आपके सामने एक बड़ा super formula है यह उड़ी super trick है charge के concepts को, charge की problems को solve करने के और इसके अंदर जो भी content ये formula के अंदर जो भी terms लिखें हुए हैं उनके बारे में आप लोगों बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए like small m, mass of the substance capital M, atomic weight इसका रहने वाला है and not abigadro number है small n, small n है number of iron number of iron के हम लोग कह सकते हैं कि एक atom में कितने electron की deficiency है हम लोग small n को student कहेंगे कि एक atom में कितने electron की deficiency है और small e है हमारे पास में charge of electron आईए और सीधा value पुट करते हैं और देखते हैं कि क्या answer हमारे सामने बनेगा बच्छो देखें student, charge is equal to mass हम लोगों को given दिया है 11 okay, capital M की value sodium के लिए है बच्छो 23 and not की value है आपके पास में 6.022 into 10 की power 23 small n इस पर आपको अच्छे से ध्यान देना है student की small n यहाँ पर क्या है बच्छो small n यह है कि यह जो n ने प्लस आपको दिया है एक atom के अंदर कितने electron कम है कितने electron की deficiency है देखें, n ने के ऊपर positive है positive का मतलब है कि na के एक atom में एक electron की deficiency है na positive means आपको small n की जहाँ पर सिर्फ एक रखना है बच्छो 1 और electron का charge है 1.6 into 10 की power minus की 19 पर मुझे लगता है कि अगर मैं इसे solve करूं और calculate करूं तो बड़े प्यार से answer निकल जाएगा और बच्छा party आप calculation तो कर ही सकते है calculation बड़ी easy है कोई मुश्किल calculation यहाँ पर नहीं है so charge is equal to positive 11 upon 23 6.022 into 1.6 into 10 to the power 4 23 minus के 19 आप इसे solve करेंगे answer निकलेगा आपके बास में कुलंब में तो बच्छो इसी formula को देखिए मैंने आप लोगों को student कल की class में बताया last concept में मैंने आपको बताया कि formula हमारे पास में यही है q is equal to small m upon capital m into n naught into z into e किसी भी neutral substance के उपर अगर हम formula apply करेंगे तो यह होगा वहाँ पर small n हमें नहीं लेना है वहाँ पर हमें z लेना है z रिपर्जेंट करेगा number of electron यह number of proton को जैसा भी charge हमें calculate करना है z की जगा हमें वो वाली value put करनी है बचो और अगर हमें किसी ionic substance के उपर हम लोगों को यही formula apply करना है यह charge हमें calculate करना है student तो हम formula apply करेंगे बचो यह ठीक है आप लोगों के लिए बड़ा शांदार formula है और बड़े अच्छे से आप इस formula का use करके problem को बना सकते है अगर आपको positive charge निकालना है तो small n का मतलब है कि कितने electron की कमी है जैसे n ने positive था एक single positive इस बात को represent करता है कि n ने plus के पास एक electron की कमी है तो इस positive को मैंने small n की जगा 1 से replace किया है student मुझे उम्मीद है कि formula को आप अच्छे से समझ पाए होंगे और दोनों formula को apply कैसे करना है यह आप लोगों ने जाना होगा बचो z हम कहां use करेंगे किसी neutral substance के लिए like water, nacl या किसी और conditions के लिए हम use करेंगे और यह दूसरा formula है यह iron की condition के लिए हम use में लेकर आने वाले हैं बचो देखे student for example आपके पास में next condition बनती है और देखे कि next condition हमारे पास में है क्या बचो हमें दिया है 20 gram of CA plus plus आप देखो यार calcium के उपर आपको 2 plus दिखाई दे रहे plus plus हम कहेंगे definitely इसके उपर positive charge है लेकिन हमें देखना पड़ेगा देखो एक atom के उपर दो positive charge है एक atom के उपर कितने positive charge है दो positive charge है तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें 20 gram के अंदर पहले calcium iron के number of iron calculate करने पड़ेगे फिर उसकी multiply 2E से करके हमें charge को calculate करना पड़ेगा क्या तो हम ये पूरा सीधा concept लगाकर problem को solve करें या हमारे पास में जो सीधी trick है जो super trick हमारे पास में है student हम सीधे उस concept का use करके भी problem को solve कर सकते हैं और वो जो सीधी trick है हमारे पास में वो जो सीधा concept है हमारे पास में वो क्या है बचो पोर स्टूडेंट ये है small m upon capital m into n naught into small n into small e हमारे पास में वो जो सीधा concept है बचो वो ये होने वाला है आईए देखते हैं कि इस concept को हम solve कैसे करेंगे यहां के according Q is equal to calcium का mass रहने वाला है 20 capital m रहने वाला है 40 अरे यार इतना तो पता ही होना चाहिए हम लोगों को अगर हम 12th standard पर पढ़ रहे हैं बच्चा पार्टी तो इतना हमें clear होना चाहिए बिल्कुल कि capital m की value हमारे लिए calcium के लिए 40 होने वाली है वैसे calcium isotopes की category के अंदर आएगा small m मुझे given दिया गया है 20 gram और capital m की value है 40 for calcium ठेक है and not की value student मेरे पास में है 6.022 into 10 की power 23rd and पूरा मामला आकर small n पर अटक जाता है मैंने आप लोगों से क्या कहा student अगर neutral substance है neutral like water है NaCl है H2SO4 आपको neutral दे रखा है या कोई और neutral condition है तो small n की जंगा आपको collectively atomic number रखना है पूरे substance का collectively atomic number या पूरे substance के number of electron या number of proton आपको यहाँ पर put करने है लेकिन ये तो आयन है आयन की case में हम क्या करते है positive count करिए कितने है दो positive है तो small n की जंगा हम रखने वाले है student 2 और electron की charge की value है ये 1.6 into 10 की power minus के 19 अब मुझे लगता है कि बहुत ही आसान है problem solve हो गई हमारे पास में ये इससे cancel out 2 ये 2 इससे cancel out so charge is equal to 6.022 into 1.6 into 10 की power 4 कुलंब positive में 20 gram calcium के उपर इतना positive charge आने वाला है बचो this is the positive charge on 20 gram calcium इस तरीके से problem को solve करेंगे तो ये बहुत super trick है student किसी भी problem को solve करने की सीधा बहुत शानदार formula है आपके सामने neutral substance के उपर भी आप इसे लगा सकते हो बस इतना ध्यान रखेगा कि small n की दिना z आपको put करना है और आप ionic material के उपर भी से apply कर सकते है ठीके एक problem आपको देते हैं जल्दी से उस problem को solve करिए और comment box के अंदर उसका answer mention करिए बचो problem student आपके पास में है 5 gram of CL minus ठीके आपको इसके अंदर find negative charge find negative charge in 5 gram of CL minus ठीके आपको इसके अंदर negative charge बताना है student कितना होगा जल्ली से आप problem को solve करें और comment box के अंदर answer को mention करें student मिलते हैं आप लोगों से एक नए concept के साथ बचो एक नए class में चली